आज हम बनाएंगे मावा गुंजिया इसके लिए हमें चाहिए 250 ग्राम्स ग्रेटेड मावा 100 ग्राम्स केस्टर शुगर 4 तेबल स्पून मिल्क 5 क्रॉस्ट इलाइची 2 कप मैदा ओल क्रॉस्ट पिस्ता मोल्ड गुंजे बनाने के लिए यह मार्किट में अवेलेबल होता है अब सबसे पहले हम गुंजिया का डूर रेडी करेंगे इसमें हम ओल डालेंगे आप घी भी डाल सकते हैं और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे दो कप मैदा में उन फ़ोट कप हमने घी लिया है उकी गी अच्छे से मिक्स होगा है मैदा में अब हम थोड़ा से पानी डालेंगे हम ने थोड़ा थोड़ा पानी करके यूज करना हो चैकि इसका डोह हमने बहुत हार्ड बनाताδα कर दोर रेड़ी हो गया अब हम 20 मेनेच के लिए इसको साइड रख देते हैं और जब तक हम इसकी स्टफिंग रेडी करते हैं अब हमें एक पैन लेंगे उसमें खोया डालेंगे और इसको अच्छा से बुनेंगे अब हमें लाइची भी डाल दें इसको अब हमने लो फ्लेम पर ही भूने इसको अब हमने लो फ्लेम पर ही बुन आप मावा आची से घून गया अब हम इसमें दूर दालेंगे अब हम फ्लेम को आफ कर देंगे और इसमें शुगर डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे शुगर अच्छे से मिक्स हो गई है अब हमें एक प्लेट में थोड़ा सो ऑईल लगा लेंगे और इसको इसमें डाल देंगे अब हम इसके ओपर पिस्तर डाल देंगे और इसको 15-20 मिनिट्स के लिए ठंडा हो गया है अब हम इसको मिक्स कर देंगे स्टफिंग के लिए रेडी हो गया है अब हम इसको साइट कर जाते हैं अब हम दो भी देख लेते हैं अब हम इसके पेड़े बनाएंगे पेड़े बना लिया है अब हम इसको बेलेंगे इसको मूल्ट के साइज का बिलना है इसको मने ज्यादा नहीं पिलना है नहीं को यह फ्राइ करते अब फट जाएंगे अब हम मूल लेंगे इसपर आइल लगाएंगे इसको ऐसे प्रेस करना है इसको स्टफ करेंगे मैंने मावे में दूद इसलिए डाला है क्योंकि हम जब गुंजिया खाते तो उसको अंदर का बहुत हाड होता है मावा और दूद डालने से बहुत सॉफ्ट हो जाएगा इसके हम साइड से टा देंगे और इसको हम थोड़ा साइड से प्रेस कर लेंगे कि जब फ्राय करें तो यह फटे नहीं और इसको रख लेंगे इसी तरह हम सारी गुंजिय बना लेंगे गुंजिय हमने रेडी कर लिया अब हम इसको डीप फ्राय करेंगे अब हम इसको डीप ट्राय करेंगे हम इसको लो फ्लेम पे फ्राय करना है अब हम इसको अब हम इसको अब हम इसको निकाल लेंगे इसी तरह हम सारी गुंजिय फ्राय करनेगे गुंजिया खाने के लिए तयार है यह थी हमारी आज की दिश मावा गुंजिया मेरी और वीडियो उसके लिए प्लिए सब्सक्राइब करें प्लीज आके शेयर बाई